microbit एक पॉकेट कंप्यूटर है और किसी भी कंप्यूटर की तरह इसमें input, प्रोसेसर, मेमोरी और output हैं। जैसे ये ए और बी बटन input का एक तरीका है। साथ ही हम microbit को अन्य सेंसर से कनेक्ट करके input उनसे भी ले सकते हैं। ये microbit का प्रोसेसर है और इसी में फ्लैश मेमोरी भी है। Output का एक तरीका है ये पाँच बाय पाँच की एलईडी ग्रिड। ये एलईडीज लाइट सेंसर का काम भी करती हैं। इनके अलावा हम microbit को स्पीकर, मोटर आदि से जोड़ सकते हैं, जो microbit से output लेने के और तरीके हैं। लाइट Sensors के अलावा microbit वर्जन वन में कुछ और Sensors भी लगे हैं, जैसे टेम्परेचर सेंसर, कंपास या मैग्नेटिक फील्ड सेंसर और एक्सेलरोमीटर, जो microbit में मूवमेंट डिटेक्ट करने का सेंसर है। इनके अलावा microbit में general purpose input output pins, जिन्हें जीपीआईओ कहते हैं, भी लगी हैं। इन पिन्स को हम अन्य Sensors और डिवाइसेस से कनेक्ट कर सकते हैं। microbit में रेडियो और ब्लूटूथ एंटीना मौजूद है, जिनसे एक microbit को अन्य माइक्रोबिट्स, स्मार्टफोन और दूसरे डिवाइसेस के साथ लिंक किया जा सकता है। कंप्यूटर पर प्रोग्राम लिखकर प्रोग्राम को यूएसबी केबल से microbit में डाउनलोड करते हैं। इस रीसेट बटन से हम microbit में डाउनलोड किए प्रोग्राम को दोबारा स्टार्ट कर सकते हैं। microbit को पावर या तो कंप्यूटर से जुड़े यूएसबी केबल से या फिर तीन वोल्ट के बैटरी पैक से दे सकते हैं। microbit के लिए प्रोग्राम्स हम कंप्यूटर पर या टैबलेट और स्मार्टफोन में microbit की ऐप यूज करके लिख सकते हैं। सबसे पहले हम समझते हैं कि microbit की ऐप में प्रोग्राम लिखकर हम कैसे उसे microbit में ट्रांसफर कर सकते हैं। microbit को पावर देने के दो तरीके हैं। एक, या तो इसको आप यूएसबी केबल यूज़ करके अपने कंप्यूटर से कनेक्ट कर सकते हैं, या आप एक तीन वोल्ट का बैटरी पैक लेके, इसके अंदर दो ट्रिपल ए बैटरीज लगी हैं, आप इससे भी microbit को पावर दे सकते हैं।
हम इसको अपनी ऐप के साथ कनेक्ट करना चाहते हैं। मैं अभी आपको पहले इसको एंड्रॉयड में दिखा रहा हूँ। तो एंड्रॉयड के डिवाइस में गूगल प्ले में जाके आप microbit ऐप जो है वो डाउनलोड कर लो। उसके बाद हम इसको कनेक्ट करना चाहते हैं अपने microbit से। तो कनेक्ट दबा के हम कह रहे हैं कि पेयर अ न्यू microbit, और यहाँ हमारे को इंस्ट्रक्शंस क्या हैं कि हमारे को microbit में ब्लूटूथ ऑन करने के लिए हम ए और बी बटन एक साथ दबाएंगे, उनको दबाए रखेंगे और पीछे जो ये रीसेट का बटन है इसको दबाएंगे और रिलीज कर देंगे। तो अब मैं ए और बी बटन दोनों दबा रहा हूँ और पीछे से मैं रीसेट का बटन दबा के उसको छोड़ रहा हूँ। तो ये पूरा लाइट अप होके यहाँ पर एक ये यूनिक जो है वो, अ, सिग्नेचर आ जाएगा इस पर्टिकुलर microbit का। और हम यहाँ पर फिर ऐप में नेक्स्ट बटन दबा के इस यूनिक पैटर्न को यहाँ पर कॉपी कर रहे हैं, रेप्लिकेट कर रहे हैं। तो ये करने के बाद हम फिर कह रहे हैं पेयर। तो मेरे एक्सपीरियंस में, अ, एंड्रॉयड में जो microbit की ऐप है वो थोड़ी बगी है। बगी मतलब उसमें कुछ बग्स हैं और वो हमेशा नहीं काम करती है, और प्ले स्टोर में जो और लोगों के कमेंट्स हैं वो भी सिमिलर हैं। तो कनेक्ट करने का फिर दूसरा तरीका क्या है, अगर आपको ऐप से आप नहीं कनेक्ट कर पा रहे हो तो आप जैसे कोई भी रेगुलर डिवाइस कनेक्ट करते हो हम वैसे कनेक्ट करने की कोशिश कर सकते हैं। तो एक तो प्रॉब्लम है कि जो लोकेशन सर्विसेज हैं ये ऑन होनी चाहिए। लोकेशन सर्विसेज ऑन करके फिर मैं ब्लूटूथ में जा रहा हूँ और यहाँ पर हम मोर सेटिंग्स में जाके देख रहे हैं कि हमारा microbit यहाँ रिकग्नाइज होगा। तो यहाँ रिकग्नाइज हो गया, तो हमारे पास इस पर्टिकुलर microbit का यूनिक सिग्नेचर आ गया है कि बीबीसी microbit कॉल्ड टी गॉट। तो इससे हम अभी यहाँ पर अपने एंड्रॉयड डिवाइस से कोई भी ब्लूटूथ पे डिवाइस कनेक्ट करते हो वैसे हमने कनेक्ट कर लिया और ये कनेक्शन एस्टैब्लिश होने का जो हमारे को चेक मार्क है वो हमें microbit में मिल गया। अब हम जाके वापस अगर, अ, वो microbit की ऐप लॉन्च करेंगे तो हमारे को ये मिल गया कि you have successfully paired your micro:bit, press the reset button. तो हम यहाँ पे फिर से पीछे जो है वो रीसेट बटन दबा रहे हैं। अब हम कोशिश करते हैं कि कोई हम जो प्रोग्राम है उसको इसकी फ्लैश मेमोरी में जो है, अ, डालें। पर अगेन मेरे एक्सपीरियंस में, अ, एंड्रॉयड की app is not the best way of doing this. For some reason वो उसमें कुछ ना कुछ एरर्स ही आते रहते हैं। तो मैं कोई प्री मेड प्रोग्राम है इसको फ्लैश करने की कोशिश कर रहा हूँ। तो यहाँ पर ये स्टेटस में दे रहा है नॉट कनेक्टेड, तो हम इसको फिर से कनेक्ट करने की कोशिश करते हैं।
तो क्योंकि हमने वहाँ ब्लूटूथ से कनेक्ट कर दिया था डायरेक्टली, अब हम यहाँ पे ये कह रहा है हमें कि जो विद इन दी ऐप भी अब ये कनेक्ट हो गया है। और अब हम फिर से जाके इसमें कोई फ्लैश करने की कोशिश करते हैं प्रोग्राम। मुझे तो बार बार ये एरर मिलता है, आप भी ट्राई करके देख लेना। पर मैं आपको यही ऐप जो है वो iOS डिवाइस में दिखा देता हूँ कि कैसे आप कनेक्ट करते हो, कैसे कोई प्रोग्राम लिखते हो और कैसे उसको फिर microbit में फ्लैश करते हो। तो Android App का मैं बहुत श्योर नहीं हूँ, मैं आपको iOS App पे दिखाता हूँ। iOS में भी आप App स्टोर में जाके microbit की ऐप जो है वो डाउनलोड कर लें और उसको लॉन्च करके उसमें भी सिमिलर ऑप्शंस हैं जो हमारे को एंड्रॉयड की ऐप में दिख रही थी। और मैं यहाँ जाके कह रहा हूँ चूज़ microbit और मैं कह रहा हूँ कि पेयर अ न्यू microbit. यहाँ पर भी हमारे को microbit में वही करना है, ए बी बटन दबा के साइमल्टेनियसली दबा दबाए रखते हुए पीछे जो रीसेट का बटन है वो दबाना है। तो ये पैटर्न फुल होगा, ब्लूटूथ का सिंबल, और फिर ये हमारे पास इस पर्टिकुलर microbit का यूनिक पैटर्न आ गया है। फिर हम ऐप में जाके नेक्स्ट दबाकर ये जो हमारे को पैटर्न मिला है उसको हम यहाँ कॉपी कर रहे हैं। तो अब ये पेयरिंग जो है ये सक्सेसफुल हो गई है और हमारे को यहाँ पर ये चेक बॉक्स मिल गया है और इंस्ट्रक्शंस हैं कि हम फिर से रीसेट का बटन दबा दें, तो हम पीछे जाके रीसेट का बटन दबा देते हैं। तो अब हमारा जो microbit है वो हमारे डिवाइस के साथ पेयर हो गया है और हम अब यहाँ इसमें एक क्रिएट कोड का बटन दबा के एक छोटा सा प्रोग्राम लिखते हैं और उसको हम फिर जो हमारे microbit है इसमें ट्रांसफ़र करना सीखेंगे। तो मैं यहाँ पर न्यू प्रोजेक्ट सेलेक्ट कर रहा हूँ और हम एक सिंपल सी एनिमेशन बनाना सीखेंगे। तो मैंने प्रोजेक्ट का नाम दिया एनिमेशन क्रिएट। तो ये हमारे को अब हमारे जो iOS डिवाइस में microbit app में कोडिंग का ये इंटरफेस मिल रहा है। तो इसमें ये जो दो इनिशियली जो आए हैं बटन, हम इनको अगर ड्रैग एंड ड्रॉप करके साइड में तो हम ये डिलीट कर देते हैं दोनों को। फिर मैं यहाँ input सिलेक्ट कर रहा हूँ और input में मैं ऑन बटन ए प्रेस का बटन जैसी प्रोग्रामिंग ब्लॉक जैसे ही दबाता हूँ तो ये हमारे प्रोग्रामिंग स्टेज में आ गया। और अब मैं वापस एलईडीज़ में जाके सिलेक्ट कर रहा हूँ तो शो एलईडीज़ जब दबा रहा हूँ तो ये आ गया। इसको मैं ड्रैग करके इसके अंदर जैसे हम स्क्रैच में करते हैं बिल्कुल वैसे ही यहाँ लिंक कर सकते हैं। तो यहाँ पर क्या है कि जो भी ये जो यहाँ पे ग्रिड हमारे को नज़र आ रही है, ये फाइव बाई फाइव की ग्रिड है जो हमारे को माइक्रोसॉफ्ट microbit में भी दिखती है। और यहाँ पर हम ये जो बटन्स हैं ये टॉगल हैं, यानी जब मैं दबाता हूँ तो एक बार दबाओ तो ऑन और उसी को दोबारा दबाओ तो ऑफ, तो ये टॉगल मोड पर हैं। तो यहाँ पर हम एक कोई सिंपल सी एनिमेशन बना रहे हैं, थोड़ी आप इमेजिनेशन यूज़ करना। मैं एक kind of a dog type of a animation बना रहा हूँ। तो ये मैंने बोला कि ऑन बटन ए प्रेस्ड ये जो एलईडीज का पैटर्न है ये लाइट अप करना, और मैं इसको जो, अ, iOS app में सिमुलेटर है इसमें भी ट्राई करके देख सकता हूँ। तो ये microbit का सिमुलेटर है ऐप के अंदर, मैं ए बटन दबाता हूँ तो मुझे ये पैटर्न मिल गया, यानी हमारा कोड ठीक काम कर रहा है। अब मैं इसमें इसको दबा के डुप्लीकेट कर रहा हूँ। तो डुप्लीकेट जब मैंने किया तो ये ग्रे आउट हो गया। ये ग्रे आउट इसलिए हो गया क्योंकि ये हमारे को इंडिकेट कर रहा है कि हमारे कोड के साथ कुछ प्रॉब्लम है। और प्रॉब्लम क्या है कि हम दोनों जगह पे कह रहे हैं बटन ए प्रेस्ड। तो ये चेंज करने के लिए मैं ए का ड्रॉप डाउन दबा के इसमें बटन बी सिलेक्ट कर रहा हूं। तो ये अब लाइट अप हो गया, यानी कि कोड ठीक है। और अब मैं ये एनिमेशन बदल रहा हूं। मैं दिखाना चाहता हूं कि जैसे कि ये डॉग जो है जब हम बी बटन दबाएंगे तो ये जंप कर रहा है, पोजीशन टेल लेग और पूरी पोजीशन ये बदली। तो हम कह रहे हैं बटन बी पर ये है, हमारा जो सिमुलेटर है ये लाइट अप हो गया है, यानी कि ये कोड सिमुलेटर में टेस्ट किया हम कर सकते हैं। तो सिमुलेटर दबा के अगर मैं यहाँ बटन ए प्रेस करता हूँ तो ये शेप मिलती है, और बटन बी तो ये। तो अगर मैं ए बी ए बी दबाता हूँ तो सॉर्ट ऑफ थोड़ी इमेजिनेशन आप यूज़ करो, तो ये हमने एनिमेशन बनाई है as if a dog is jumping. तो ये जो हमारा प्रोग्राम है अब हम इसको ट्रांसफ़र करते हैं अपने microbit पर। तो इसके लिए हम यहाँ पर जाकर ये सेव का जो बटन है ये दबा रहे हैं। तो ये प्रोग्राम सेव होके हमें ऑप्शन देगा कि हम इस प्रोग्राम को जो है वो ट्रांसफ़र करें अपने microbit पर। तो ये एनिमेशन का हमारा भी प्रोग्राम था और मैं यहाँ पे इसको सिलेक्ट करके कह रहा हूँ फ्लैश। पर फ्लैश करने से पहले हमें क्या करना पड़ेगा कि हमें microbit को दोबारा जो ब्लूटूथ रेडी स्टेट है उस पर लाना पड़ेगा, जिसके लिए हम ए बी बटन साथ दबाते हुए पीछे रीसेट का बटन दबाते हैं और रिलीज करते हैं। तो हमारे पास जो, और तब तक हम ए बी पकड़े रहते हैं जब तक कि ये हमारे को इस microbit का यूनिक पैटर्न नहीं मिल जाता। तो जब ये पैटर्न हमें मिल जाता है, इसके बाद हम अपनी ऐप में जाके फिर जो भी हम प्रोग्राम सिलेक्ट करना चाहते हैं, फ्लैश करना चाहते हैं, उसको सिलेक्ट करके और फिर हम ये फ्लैश का बटन दबाते हैं और ये कह रहा है flashing code to micro:bit, please do not interact with the micro:bit until the process is complete.
फिर हमारे पास ये आ गया कि फ्लैशिंग इज़ सक्सेसफुल, यानी कि ये जो प्रोग्राम है ये हमारे microbit में ट्रांसफ़र हो गया है और हम इसको टेस्ट करके देख सकते हैं। तो मैं ए बटन दबाता हूँ तो हमारे को ये शेप मिल रही है, बी दबाता हूँ तो ये शेप मिल रही है, और अगर मैं ए बी कंटिन्यूसली दबाता हूँ तो ये हमें एनिमेशन का हमारा प्रोग्राम जो है वो ठीक काम कर रहा है। तो इस तरीके से आप अपने microbit को अपने iOS डिवाइस से कनेक्ट करके प्रोग्राम जो है वो फ्लैश कर सकते हैं अपने microbit पर। थियोरेटिकली ये जो प्रोसेस हमने आईफोन में देखी, यही प्रोसेस एंड्रॉयड के फ़ोन के लिए भी है, पर एंड्रॉयड के फ़ोन में जो ऐप है वो कभी काम करती है कभी नहीं काम करती है। आप ट्राई करके देख सकते हैं। अगले वीडियो में हम समझते हैं कि हम कैसे पीसी या लैपटॉप पर ब्राउज़र यूज़ करते हुए microbit के लिए प्रोग्राम लिख सकते हैं, ब्राउज़र पर ही सिमुलेटर पर उसको टेस्ट कर सकते हैं और फिर कैसे उसको हम microbit में ट्रांसफ़र करते हैं।